नमस्कार देव फुमी समचार में स्वागत है अपकर मैं हूँ आपके साथ प्रियांका मिश्रा बुल्टिन की करेंगे शुरुआत उतरकाशी से बड़ी खबर सामने आ रही है सुरंग में देर रात शुरू हुआ काम ओगर मशीन से शुरू हुआ ड्रिलिंग का काम खत्रा क कम करने के लिए किया गया स्प्रे अंतिम चरण में आस्थाई सडक बनाने का काम और मशीन से शुरू हुआ ड्रिलिंग का काम अंतिम चरण में आस्थाई सड़क बनाने का काम और देरदून से मरसाथ समधता अब है कैतुरा लाइफ जूड़ चुकें जी अब है जिस तरह से लगातार नौ दिनों से रिस्क्यू आपरेशन चल रहा है कई प्लान पर काम किया जा रहा है क्या कुछ तार जबरेट है अब ये कहें कि राज्य अरकेंद दोनों मिलकर इस काम में आपती कॉडिनेशन के मार्ध्यम से जो तरनल के भीतर जो मज़ूर पते हैं उनको निकालने के लिए इस तब जदोजहत करते हैं सब्सक्राइब करते हैं जिन चैनल का अधार जा रहा है यह कह सकते हैं कि प्लान के तौर पर दूसरी और यह कह सकते हैं कि जो पैकल्पिक्स बार्ग इनको बनाने का काम यहां पर क्या जा रहा है सबसे पहले यह कह सकते हैं कि जिन मसीन के माध्यम से जो चोटी के माध्यम से जो जेलिंग मसीन है काम करना सुरू कर चुकिए एक जिन वहां पर किया जाएगा जो स्पाइब को अंदर भेजने काम होगा जो स्पाइब के माध्यम से जो अंदर पसेवए जो मौईदूर है उनको खाने पीने का सामान वहापद दिया जाएगा जो ज़रूरी चीज़ उनको इसमें इसमें आए सब्सक्ता है। उसको बने करें। इसके अलाबा जो बैकल्टिक तोर पर जो सड़क बनाने के काम तर बानसो मीटर की जो सड़क बननी है। उसके नौसो मीटर का हिस्सा आप तक यहां पर सून कर लिया गया है। यदि यह कह सकता है कि जो सड़क बनाने का जो काम था वो अंतिम चर्वर पर चुका है। बियारो अलोनी विगोमो इस काम को यहां पर करते में नगर आ रहे हैं। इसके अलावा जो सड़क के बेनों साइट से दाई और बाई साइट से जो जीज करने का जो काम था यह भी वहां पर सुरू हो चुका है। ऐसा मैं कह सकता है कि बैकल्टिक साज़क महों से तो काम हो ही रहा। करावा अत्या दुलिक जो चीज इस सम अपनाई जारे हो यह है कि अब रोबोट के माध्यम से भी इस रेश्क्री और वियान को आगे बराने काम होगा। रोबोट को तरनल्स के वीता भेजने काम पर क्या जाएगा। ताकि रोबोट भी उन सब चीजों की जानकानी वहां पर दे सके कि अगर दूसे साइट से यूम पाइप को निगट बहदने का काम के जाता है तो उसकार पर वहां पर होगा। इसने जल्दी उसकी संभावना यहां पर बन सकते हैं। उन सब चीज़ों को तलासने काम वहाँ पर हो रहा है, ताकि जो टर्नल्स के भीतर जिस्टालिस मईज़ों फोटे में, उनको जल से जल बाहर निकाला जा सके, यह कह सकते हैं कि PMO की टीम भी वहाँ पर देना डाल चुकिये, जो दूसरे भी सगेंगे, जो इसनमें टर्नल्स जिरे हो जो तभी इसनमें वहाँ पर जिते नगे जारा है, और केंद्र के इस दिशानिज़ों सर, PMO की स्टीम के इस रेच्ट को अगे बनाने का काम कर रहे हैं बिल्कुल अबे तो जिस तरह से तमाम तरेके प्लान को इंप्लिमेंट करने की कोशिश की जा रही है लेकिन सफलता नौ दिनों से हाथ नहीं लग पा रही है अंदर फसे मजदूरों की अधी मांसिक स्थिति की अधी में बात करें साइकलोजिकल कंडिशन की बात करें तो उस बिघ्डिआ कैंने की दिक्कते हैं उसको उन दवांगे तो भीचा नंतर निक्तिविटी もहाँ पर कम रही हैं उनकों किस परकार से महां पर काम रहना चाहिए काम उन्दर करना चाहिए किस अनिंसे अधीश की भीचान और बलानी चाहिए जिससे उनके बिमार पर कोई असर वहाँ पर ना कुछरिया और भेस्टा भी बहते पुद्रदस के उसके के वह दोक्टर की सला भी वहाँ पर ली जा रही है। था जो अब रहा हिए जो का सप्प्राई का रहा है। तो उस मसीन का काम बादितना हो, उस मसीन निजाद रूप से आपका काम करती रहे, तो यासी कोसित वहाँ पर की जा रही है. जी अब इसके अलावाद जिस तरह से तमाम मशीन अब लगाई गई हैं, तमाम प्लान भी इंप्रिमिंट किये जा रहे हैं, क्या उमीद जताई जा रही है, कि अब कितना दिन का और समय लगेगा मस्दूरों को बाहर निकालने में? जी अब इस तमाम जानकारी के लाप को बहुत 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 शुक्रिया. और इसके बाद उत्तरकाशी सही बड़ी खबर है, 41 जिन्देगों को बचाने के लिए रेस्क्यू ऑपरेशन लगातार जारी है, टनल के अंदर पहुँचने के लिए 6 पॉइंट्स पर हो रहा है काम. टनल के उपर से वर्टिकल ड्रिलिंग की गई शुरुवात, पियरों ने डेड़ किलो मिटर तक कर ली है ड्रिलिंग. मजदूरों तक पहुचने की कोशिशे लगातार जारी एक्सपर्ट्स के मताबें 30 घंटे से जादा का समय लग सकता है. तो 41 जिन्दिग्यों को बचाने के लिए रेस्क्यू ऑपरेशन लगातार जारी है, अलग-अलग कई प्लान पर काम किया जा रहा है, टनल के अंदर पहुचने के लिए 6 पॉइंट्स पर काम हो रहा है, जिसे किसी भी तरीके से जल से जल मजदूरों तक पहुचा जाये, ट वही मिनिस्ट्री ओफ रोड एंड ट्रांस्पोर्ट के सचेव अनुराग जयन ने टनल हाथ से पर ब्रीफिंग दी है और समझाया है कि टनल की अभी ताजा स्थिति क्या है तर फॉर्चुनेटली, हाला कि पूरी घटना बहुत अन्फॉर्चुनेट है बट उसकी जो फॉर्चुनेट पार्ट है कि ये दो क्लो मीटर जो है ये पूरी तरीके से फिनिश टनल है इसलिए इसमें जो है अधर्वाइस कोई और खत्रा नहीं तो जितना जल्दी से जल् जाने की तो फॉर्चुनेटली यहां पर एक टाइपलाइन है चार इंच की जिस पर कंप्रेसर है तो उसके थुरू चला मुर्मुरा ट्राइफूर्ट्स जो भेजे जा सकते चार इंच की पैपलाइन में मैडिसिन्स, वाइटामिन C, वाइटामिन D, एंटी उसको हम लोग लगातार भेज रहे हैं, वरकर्स के साथ दो फोर मैं हैं, तो वो लोग बड़ा कॉडिनेट अच्छनंग से कर रहे हैं, तो in spite of all these troubles, वरकर्स अभी अपना पूरा होसला वकार बना हुआ है, लगातार रोज उसे उत्तरकाशी टैनल में फसे मजदूरों के लिए हवन प्रदेश कॉंग्रेस करेगी, प्रदेश अध्यक्षकरन महरा भी इस हवन में होंगे, शामिल मजदूरों के लिए की जाएगी विशेश पूजा तो तरकाशी से खबर प्रदेश कॉंग्रेस मजदूरों की कुशलता के लिए करेगी हवन प्रदेश कॉंग्रेस सध्यक्ष करन महरा भी हवन कारिक्रम में होंगे शामिल मजदूरों के लिए की जाएगी विशेश पूजा दैरादून के पंचायती वंदिर में होगा कारिक्रम उत्तरकाशी टैनल में मजदूरों के लिए कॉंग्रेस करेगी हवन प्रदेश कॉंग्रेस करेगी हवन प्रदेश अध्यक्ष करन महरा भी होंगे शामिल मजदूरों के लिए की जाएगी विशेश पूजा और इसी खबर पर हमारे साथ दैरादून से समधता तुशार गुपता लाइफ जुड़ जुड़ चुकें जी तुशार जुस्तरे से हावन पूजन कारिक्रम की बात कॉंग्रेस की द्वारा की जारी है जी तुशार कायथ मंदिर में आज मज़दूरों के लिए हबन करते हो ने ज़र आएंगे जिसमें प्रदेश कॉंग्रेस अध्यक्ष करन महरा भी शुरकत करेंगे ये तो लगातार प्रदेश अधेक्ष कर्ण महरा भी इस कारिक्रम में होगे शामिल कॉंग्रिस के द्वारा मजदूरों की सकुषल्टा के लिए आज होगी विशेश पूजा और हवन कारिक्रम का आयोजन कॉंगरेस के तमाम पदादिकारी मिलकर करेंगे मजदूरों के लिए सकुषल्टा की प्रार्थना तो लगातार पंच्वाइती मंदिर में कारिक्रम की तैयारिया पूरी हो चुकी है इस कारिक्रम में कॉंगरेस के प्रदेश उधिश करन महरा भी शामिल होंगे और इसे खबर पर हमारे साथ फोन लाइन पर तुशार गुपता धेरदून से जुड़ चुके हैं जी तुशार ज इस तरह से प्रदेश कॉंग्रिस की बात की जाए तो आज हवन पूजन का कारेकर मजदूरों के लिए रखा गया है क्या है पूरी जानकारी पर देश कॉंग्रिस कमीडी ने आज हवन का आवन किया था और आज उन्होंने एक हवन किया है आप देख सकते हैं मेरे ठीक पीसमा पंचायती मंदिर में मौजूद हूँ और यहां पर खुद परदेश अद्यक्ष करन महरा यहां पर मौजूद है और वो हवन हुजा अतुन परदेश के बड़े नेता है जो मुख्य परवक्ता है वहां पर मौजूद है जो कारे करता है वो इस बार आवन कर्चे आपको नजर आ रहे होंगे और उसकी एक ही मांग है तुषार इस तमाम जानकारी के लिए आपको बहुत बहुत शुक्रिया तो यह थे हमारे सब्वादत देहरदू से तुषार ताजा जानकारी हमें प्रदान करा रहे थे और इसके बाद अगली खबर खटीमा से सामने आ रही है जहाँ डिएफो संधीब कुमार और स्टियो संतोश पंद के नेत्रतों में बड़ी कारवाई की गई है भारी मात्रा में खैर के गिल्टों से बड़ी कैंटर गारी पकड़ी गई है विभाग आज कर सकता है बड़ा खुलासा देरात हुई कारवाई में डिएफो संधीब कुमार स्टियो संतोश पंद और सोजी सहीत कई रेंज के करमचारी भी शामिल रहे और तसकर वन विभाग के करमचारियों के साथ मुद्भेड कर भागने में सफल हुए हैं बीते दो दिनों से कैंटर सोकता को साइकरों से इकठा किया जो हा रहा था उसको मुख्पिर की सूचना पर पकड़ा गया है विभाग आज इस पूरे मामले में बड़ा खुलासा कर सकता है और अगली खबर दैरादून से है जाब पूर्वो मुख्यमंतरी त्रिवेन सिंग राहत रावत देव प्रयाक से पदियात्रा शुरू करेंगे गड़वाल संसिदीक शेत्र के सीता माता सरकिट तक की पदियात्रा की जाएगी आपको बता दें कि तीन दिनों तक चलने वानी ये पदियात्रा देव प्रयाक से शुरू होकर पॉड़ी के फल्सवाडी तक पहुचेगी पूर्व मुख्यमंत्री त्रिवेन सेंग रावत ने यात्रा के भ्रमण कारिक्रम की जानकारी देते हुए बताया है कि वह बुधुवार को 22 नवंबर को देव प्रयाक संगम पहुचकर पूजा की शुरूआत करेंगे उसके बाद रगुनात मंदिर देव प्रयाग में पूजा करने के बाद पधियात्रा शुरू करेंगे वही 24 सबंबर को लक्षमन वंदिल देवल में पूजा करने के बाद कोर साड़ा होते हुए सीतामाता परिपत सरकेट यात्रा के स्वागत समारों में शामिल होंगे सीता कोटी और रात्री विस्राम मुशाली गाओं में होगा अगले दिनिये गात्रा वहनों से होगी और मुशाली में सीतामाता मंदिर में प्राता है पूजा अर्चना के बाद जामला खाल घृदोरी डांडा पानी होते हुए रात्री विस्राम स्री लक्षमर मंदिर प्रेश्टामी के आश्रम मंदिर और उसके प्रश्चात मन्सवार मेला फर्ष्वारी में जितमाता का चोड़ा सा मंदिर भी है वहां पर जो समादिक स्तल है वहां पर इसका समापन होगा उत्राखन में दो दिसम्मर से नगर निगमों की जिम्मदारी जुलाधिकारी और अन्य निकायों का काम काज SDM ट्रांक की अधिकारी समझालेंगे प्रशासक की चुनाओ ना कराने पर सरकारिन में से प्रशाशक तैनात कर देगी प्रदेश में करीब 84 नगर निकाए के बोड का कारेकाल एक दिसंबर को पूरा हो जाएगा इस बार चुनाओ समय पर नहीं होने के कारण शहरी विकास विभाग आगामी एक दिसंबर को निकाए में प्रशासके नियुक्ती करने की तैयारी कर रहा है वहीं शहरी विकास मंत्री प्रेम शंद्र अगरवाल का कहना है कि राजी में निकाए चुनाओ सभी प्रक्रियाओं क कमल करनी होती है साथ में जो आरक्षन विभिन निकावें में जिस प्रकार से होने वो काम भी अभी चल रहा है ये काम पूरा होने के बाद चुनाओ की समावने हैं हमारे हम बनती हैं तो उस के लिए एक्सेजराइज चल रही है मद्नाता सोची के लिए कह दिया गया है आखनी की समीप एक कबार की दुकान में भीशन आग लग गई आग की चपेट में आने से दुकान में रखा लाखों का सामान खाक हो गया आग की सूचना मिलते ही दमकल और पुलिस सहित रेस्क्यूटी में घटना स्थाल पर पहुचकर आग पर काबू पाने में जुड पताया है कि कबार की दुकान में आग लगी आग इतनी भयानक थी कि शुहर की किसी भी कोने से दिखाई दे रही थी आग लगने की कारणों का अभी तक पता नहीं चल पाया है खबर देरादून से है जहां आगामी लोगसभा चुनाओ के लिए कॉंग्रेस में पार्टी मजबूत करने की तैयारियां जोरो शोरो पर हैं जिसको लेकर प्रदेश भर में जुलाकारी करता सम्मेलन का आयूजन किया ज़ा रहा है जिसमें रुद्ध प्रयाक सहीत तीन जिलो में सम्मेलन का आयूजन पूरा हो चुका है अब आगामी सम्मेलन टिहरी और बागिश्व में होने ज़ा रहा है जिसमें प्रदेश अधेक्ष करन महरा सहीत कॉंग्रेस के वरिश नेता भी मौजूद रही है कॉंग्रेस प्रदेश उपाध्यक्ष मतुरादत्त जोशी ने बताया कि बूत स्तर के कारेकरताओं को मजबूत करने के लिए प्रस्टिक्षन देने के सम्मेलन का आयूजन किया ज़ारा है जिसका परिणाम आगामी चुनाओं में मिलने वाला है सोला, सत्रा, ठारा, तीन दिन हमारा चमूली, रुद्रप्रियाग और पॉडी में जिलाइस्तरी हमारे कारेकरता सम्मेलन आयूद हुए है अब हमारा 21 और 22 तारिक को केहरी संस्दी चेतर के 학ared जिला और उत्तरकासी जनपदिस्तर के हमारे सम्मेलन है उसमानिय ऩभिस जी और कोंग्रेस के हमारे बरेश नेतागर प्रदिभाग करेंगे अगली खबर कोड़दवार से हैंचा चौप्टाखाल में सत्पुली के बीच दो सड़क हाथसे का शुकार हो गया हाथसे में सवारीयों से भरी दो बसे आपस पे टकरा गई एक बस चौप्टाखाल से कोड़दवार जा रही थी वहीं दूसरी बस चौप्टाखाल की ओर जा रही थी वस में सवार एक दरजुन से जादा यात्री घायल हो गए हैं जोने एक सो आट की मिदब से अस्पिताल पहुशाए गया है गनीमत रही कि बसों की भढ़न के बाद, खाई में नहीं गिरी जिसे बड़ा हात्सा होने से टल गया तस्वीरे देखें आप अन्दाज़ा लगा सकते हैं कि हाथसा कितना भयानक था उसमें राहत की बात ये रही कि बसे खाई में गिरने से बच लिए जिसे बाल-बाल बड़ा हाथसा होने से बचा है तमाम घायल यात्रियों को अस्पताल पहुचा दिया गया है और साथे साथ रास्ते को एक बारतने से चारू रूप से चलाने के लिए प्रशासन के द्वारा कारे चलाने हैं खबर उत्राखन से है जहां विपक्ष के आरोपो पर सत्ता धारी दल बाचपा ने भी विपक्ष को उनकी राज में कानून विवस्था याद दिला दी भाचपा प्रवक्ष की सरकार थी उस समय रूड़की में जेल के बाहर दिन दाहारे गोली कांड हुआ था जब कि कई पुलिस वालों पर खनर माफियाओं ने गाडियां भी चुड़ाई थी ऐसे में उस पार्टी को बड़ी-बड़ी बाते शुभा नहीं देती जो अपने राज्य में कानून विवस्था का बुरा हाल रखती है उत्राखान बीजेपी प्रवक्ष ने कॉंग्रेस पर तंच कसते हुए यह तमाम बाते कहीं कि इस पुरे प्रकरण में जो हमारी जांच एजनसी आए है और यह अंतराज्य गिरो जो भी राव उसका परदापार सी गिरोग बहुत सारे हमें सुराग मिले हैं यह जांच दिकारी हैं बहुत जंद ही प्रेस के मार्दम से अबगर्द भी कराएंगे और मैं कह सकता हूँ कि जाच एजनसिया बहुत बड़े सिस्टम तक पहुँची है और आने वाले समय में सारा खुलासा होगा कॉंग्रेस का काम तो राजनिती का आउसर तलास दिया है कांग्रेस को अपने इतिहास को याद करेंगे और इसके बाद बात करेंगे एगली खबर की एगली खबर सा की है उन्होंने केंद्रो और राज्य सरकार पर मजदूरों को समय से बाहर ना निकालने का आरोप लगाया है उन्होंने केंद्रो और राज्य सरकार से सवाल खड़े किये हैं कि क्या राहत कारे में कारे कर रही एजेंसी विशिशिक और इंजिनियर के पास परयाप्त अधन मजदूरों को निकालने के लिए हैं, उन्होंने जल्द राज्य सरकार को प्रेस कौनफरेंस कर स्थती का स्पष्टि करन करने का निवेदन किया है, वहीं मांगी है कि जल से जल मजदूरों को बाहर निकालने के लिए काम किया जाए। एक सब्ता से भी अधिक का समय बीट गया है बलकि मैं समझता हूँ कि दस दिन से अधिक का समय बीट गया है उत्तरकासी के सिलक्यारा में निर्मणाधीन टनल में 40 मजदूर आज तक फसे हुए है मैंने ततकाली कुर्प में उस दिन ये का था कि अभी इस पर कुछ रियेक्ट बहुत इस रूप में नहीं किया जा सकता कि सरकार के प्रयासों में कोई कमी हो उस दिन मैंने ये का था लेकिन मैंने ये का था कि सरकार को ततकाल इसमें प्रयास करने चाहिए आज इतना समय बीद जाने के बाद ये कहने पर मजबूर होना पड़ रहा है कि सरकार के पास ना इच्छा सकती दिखती है और सरकार के पास ना सामर्थ दिखती है आज 10 दिन से 49 फसेवे लोगों की इस्थितिका भी पता नहीं लगा पा रही है बताने पा रही है कि उनकी इस्थितिक क्या है सब्जियों के बढ़ते दामों ने लोगों की भजट को पूरी तरह से बिगाड़ दिया है प्रदेश की छोटी बड़ी मंदियों में सब्जियों की दामों में एक बार फिर से उच्छाला आया है जिसके बाद विपक्षी पार्टी कॉंग्रेस ने केंदर सरकार और राज की कोशिश कर रही है लेकिन देश की जंता अब समस्दार हो गई है आगामी लोग सभाचनाओं में इन्हें मू तोड़ जवाब देने का काम करेगी और इसी के साथ फ़लाल इस बुल्चन में इतना ही खबरों के सलसला जारी रहेगा नमस्का